हाय गाइस, विवेक here. आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Vivek Pandey Academy पर। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले best career option after BTech in electronic and telecommunication engineering, मतलब ईसीई और ईसी मतलब इलेक्ट्रॉनिक एंड टेलीकम्युनिकेशन इंजीनियरिंग के बाद बेस्ट स्कोप क्या है, आपको किसमें जॉब मिल सकता है, आपको इसके बाद स्टडी आप क्या कर सकते हैं, आपको किस फील्ड में अच्छे जॉब मिलेंगे, अच्छी सैलरी, आपको सबसे अच्छी सैलरी किसमें मिलेगी, तो सब कुछ आपको करियर के बारे में बताने वाला हूँ। B BTech in electronic communication engineering के बाद अगर आप B.Tech कर चुके हैं इसमें तो भी आपके लिए ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट हो चुकी है। अगर आप ये फील्ड चूज़ करना चाहते हैं तो भी आपको ये वीडियो ज़रूर देखनी चाहिए, क्योंकि आपको पूरी नॉलेज मिल जाएगी। तो आप मतलब चाहे तो दूसरे फील्ड में भी जा सकते हो, या फिर ये फील्ड भी अगर आपको हिसाब से अच्छा लगे तो आप इसे भी सिलेक्ट कर सकते हैं। बहुत अच्छी स्ट्रीम है, आपको सिलेक्ट करना चाहिए। तो हम अगर आप सिलेक्ट कर चुके हैं तब भी एक अच्छी बात है, लेकिन आपको सब कुछ स्कोप जान लेना चाहिए क्या क्या स्कोप है। तो मैं आपको बताना स्टार्ट कर देता हूँ। तो जो इलेक्ट्रॉनिक एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग होता है तो वो E T C electronic and telecommunication आपने सुना होगा, इलेक्ट्रॉनिक एंड इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग जो मैंने ई टी सी और ई ई ट्रिपल ई लिखा है, ये दोनों सेम ही होते हैं। ये मतलब ये तीनों जो कोर्सेज है ये लगभग लगभग सेम ही होते हैं, एट्टी परसेंट से ज़्यादा इसमें सेम ही रहता है सब। तो आप इसके साथ भी इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, मतलब उन उन बच्चों लोग के लिए जिन्होंने ई टी सी किया है या फिर ट्रिपल ई किया है, उन स्टूडेंट्स के लिए भी ये ये वीडियो सेम ही है, मतलब उन उनके लिए भी बेस्ट को भी यही है। तो आप स्टडी कर सकते हैं एम टेक के थ्रू, आप एम टेक इस फील्ड में भी कर सकते हैं, दूसरे फील्ड में भी कर सकते हैं। एम टेक करने के लिए आपको गेट का एग्ज़ाम देना होगा। तो एम टेक करने के लिए सबसे अच्छे इंस्टीट्यूट है आई I T, और सेकंड है टॉप के five ten N I Ts, top के टेन एन आई टीज़, क्योंकि और बाकी thirty one N I Ts है तो उसमें से टॉप के टेन ही एन आई टीज़ में एम टेक के बाद एक अच्छी सैलरी मिलती है, बाकी सारे एन आई टीज़ में नहीं मिलती है। पर अगर आप किसी भी आई I T में चले गए तो सारी आई आई टीज़ में अच्छे प्लेसमेंट मिलते हैं, और टॉप के टेन आई आई टीज़ में तो फिफ्टीन टू एटीन लाख का एवरेज पैकेज मिल जाएगा आपको इस ब्रांच में भी एम टेक के बाद। और आप अगर एम टेक नहीं करना चाहते, अगर आप बिजनेस फील्ड में मैनेजर बनना चाहते हैं या फिर बिजनेस रिलेटेड फील्ड में जाना चाहते हैं तो आप एम बी ए कर सकते हैं, मास्टर इन बिजनेस एडमिनिस्ट्रेटिव। ये करने के लिए आपको कैट का एग्ज़ाम देना होगा। आप कैट के एग्ज़ाम के थ्रू आपको एडमिशन मिलेगा आई I am में, आई आई टीज़ में, एन आई टीज़ में, ये तीनों में कराया जाता है एम बी ए हमारा। और आई I am में करीब करीब बीस से पच्चीस लाख का एवरेज पैकेज मिलता है, और आई I T में पंद्रह से बीस लाख का, और एन आई टीज़ में वही पैकेजेस थोड़े कम हो जाते हैं, दस लाख के करीब करीब आपका एवरेज पैकेज मिलता है, छः से दस लाख के बीच में।
तो ये था एमबीए के बारे में। आप एमबीए भी कर सकते हैं। एमबीए करने के बाद आपको, अगर आपको अच्छे इंस्टीट्यूट में एडमिशन मिल गया कैट के थ्रू, आईआईएम में आप अगर चले गए या फिर आईआईटी या फिर एनआईटी में भी अगर आप चले गए तो आपको एक ठीक ठाक पैकेज मिल जाएगा अगर आप एनआईटी में गए तो। पर अगर आप आईआईएम और आईआईटी में चले गए तब तो आपकी लाइफ सेट है, क्योंकि बहुत अच्छी सैलरी मिलने वाली है। करीब करीब आपको दो लाख रुपए पर मंथ की सैलरी मिलेगी, जो एक अच्छी, बहुत अच्छी सैलरी है। एक लग्जरी लाइफ जीने के लिए बहुत अच्छी सैलरी होती है दो लाख रुपए पर मंथ की। तो अब हम बात करते हैं जॉब की तरफ। तो जॉब में हम सबसे पहले बात कर लेते हैं प्राइवेट में। प्राइवेट में आपके पास दो ऑप्शन है। पहला ऑप्शन तो आप सब जानते हैं Electronics के फील्ड में, मतलब जो Electronics से रिलेटेड कंपनी आप उसमें अगर आप अपने कॉलेज में प्लेसमेंट होगा तब तो आपको ऑन कैंपस प्लेसमेंट के थ्रू जॉब मिल गया होगा। पर अगर आप ऑफ कैंपस अप्लाई करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, लेकिन जॉब मिलने के चांसेस थोड़े कम हो जाते हैं। तो अगर आपने नहीं किया है, मतलब अगर आप इसमें हैं या फिर वो स्टूडेंट्स भी देखते हैं वीडियो जो मतलब अभी है इस फील्ड में, तो उनको भी ये ध्यान रखना है कि अगर उनके कॉलेज में प्लेसमेंट नहीं है तो उनको थोड़ी ज़्यादा मेहनत करनी होगी जॉब लेने के लिए। और जब प्लेसमेंट है तब तो कोई टेंशन नहीं है, आपको जॉब मिल जाएगी आराम से। और सेकंड फील्ड है जो बच्चे Electronics एंड टेलीकम्युनिकेशन इंजीनियरिंग, मतलब जो भी Electronics और इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स रहते हैं वो भी सॉफ्टवेयर में जाते हैं। I T C S वाले तो जाते हैं, पर ये फील्ड वाले लोग भी थोड़े जाते हैं, क्योंकि थोड़ा बहुत इनसा इनका सिलेबस भी उनसे थोड़ा बहुत रिलेट करता है, तो इसलिए ये स्टूडेंट भी जाना प्रेफर करते हैं। तो ये स्टूडेंट कैसे जाते हैं, तो जो लैंग्वेजेस होती है जैसे जावा हो गया और जो सी प्लस प्लस, जो लैंग्वेजेस पर्टिकुलर कंपनी में चाहिए होता है तो वो लैंग्वेज सीख के आप उनके प्लेसमेंट में बैठ सकते हैं। और बहुत सारे कॉलेजेस ऐसे होते हैं कि जो इलेक्ट्रॉनिक टेली कम्युनिकेशन या इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग जो किए रहते हैं उनको भी सॉफ्टवेयर वाले मतलब प्लेसमेंट में उनको बैठने देते हैं, मतलब कंपनीज़ के इंटरव्यू में उनको बैठने देते हैं, तो उनको भी जॉब मिल जाती है अगर उनको आता रहता है स्किल तो। मतलब जो भी उनका सॉफ्टवेयर रिलेटेड जो भी लैंग्वेजेस रहती है अगर वो आती हैं तो उन्हें भी सिलेक्ट कर लिया जाता है, भले वो दूसरे ब्रांचेस के हैं तो क्या हुआ। और तो आप इन दोनों में जा सकते हैं। अगर आप सॉफ्टवेयर में जाना चाहते हैं तो आप इंटर्नशिप भी कर सकते हैं। अगर आपको ऑन कैंपस प्लेसमेंट के थ्रू जॉब नहीं मिला, इंटर्नशिप करके आप किसी कंपनी में तो आप एक दो साल इंटर्नशिप, एक साल का इंटर्नशिप कर लेंगे तो आपको थोड़ी जॉब मिलने में मुश्किल नहीं होगी, आराम से आपको जॉब मिलने लगेंगे। और अगर आप ऑन कैंपस में स्किल डेवलप करके सॉफ्टवेयर में चले गए तब तो आपकी लाइफ सेट है, आपको बहुत अच्छी सैलरी मिल जाएगी, क्योंकि सॉफ्टवेयर वाले स्टूडेंट्स को बहुत अच्छी सैलरी मिल जाती है। और सेकंड हमारा ऑप्शन है, कोई कोई ऐसे स्टूडेंट होते हैं जिनको मतलब प्राइवेट में नहीं जाता होता, जिनको गवर्नमेंट जॉब करनी होती। तो गवर्नमेंट जॉब में भी दो ऑप्शन है, आप टेक्निकल मतलब जो आरआरबी में जो टेक्निकल पोस्ट पे आती है भर्ती, और जो यूपीएससी में यूपीएससी ईएससी होता है, यूपीएससी इंजीनियरिंग सर्विस कमीशन, उसका एग्ज़ाम आप दे सकते हैं। आप डिफेंस में ऑफिसर पोस्ट पे जा सकते हैं, सीडीएस का एग्ज़ाम देके। और और नॉन टेक्निकल में है हमारा यूपीएससी, यूपीएससी आईएएस वाला। एक आईएएस वाला होता है और एक आईईएस वाला होता है। तो आईएएस वाला इंजीनियरिंग सर्विस के लिए होता है, आईएएस एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस के लिए होता है। और सेकंड है हमारा आईबीपीएस, आईबीपीएस मतलब बैंक वाले जो भी सारे एग्जाम होते हैं, एसएससी, सीजीएल और आरआरबी का जो नॉन टेक्निकल पोस्ट पर भर्ती आती है। तो ये सब थे गवर्नमेंट और प्राइवेट ऑप्शन और स्टडी से रिलेटेड सारी बातें। तो आपको मैं लास्ट में पूरी समरी देना चाहूँगा कि आपको अगर सबसे हाईएस्ट सैलरी चाहिए तो आप एमटेक में, एमटेक के बाद पीएचडी करके आप रिसर्च एंड डेवलपमेंट फील्ड में जा सकते हैं और आप एमबीए करके भी बहुत एक अच्छा पैकेज उठा सकते हैं। और गवर्नमेंट में भी अगर आप ऑफिसर पोस्ट पे चले गए तो आपको अच्छी जॉब, अच्छी सैलरी मिल जाएगी। जैसे आईएएस ऑफिसर बन गए तो आपको बहुत सारे सैलरी मिल जाएगी और आपको बहुत इज्जत भी मिलेगी। और आप प्राइवेट में अगर आप सॉफ्टवेयर में चले गए तो भी आपको बहुत अच्छी सैलरी मिल जाएगी अगर आप ऑन कैंपस के थ्रू हैं तो। ऑफ कैंपस में थोड़ी मुश्किल होती है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे नया आए तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप सब्सक्राइब करते तो हमें सपोर्ट मिलता है और आगे और भी वीडियो बनाने के लिए मोटिवेशन मिलती है। तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching this video. मिलेंगे ऐसे ही अगली वीडियो में।